हाय, मैं हूं योशु, मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है।
नवाजुद्दीन सिद्दीकी की भतीजी ने नवाजुद्दीन सिद्दीकी के भाई पर मेंटल टॉर्चर का आरोप लगाया था। वहीं इस पर नवाजुद्दीन सिद्दीकी के भाई ने बोला कि वो जल्द ही एक बहुत बड़ा खुलासा करने जा रहे हैं और इस आरोप को झूठा साबित करने वाले हैं, क्योंकि ये सारे आरोप जो उन पर लगाए गए हैं वो सारे के सारे झूठे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि ज़बरदस्ती इसमें नवाज का नाम घसीटा जा रहा है। हाल ही में मलंग टू की अनाउंसमेंट की गई थी। मलंग वन में तो हमने दिशा पाटनी और आदित्य रॉय कपूर को मैजिक क्रिएट करते देखा था स्क्रीन पर, लेकिन मेकर्स ने फिर ये सोचा कि इसके सीक्वल के लिए दिशा पाटनी की जगह उनको Shraddha Kapoor को स्टार करना चाहिए। और एक और बड़ी खबर सामने आ रही है, उनको सारे स्टार्स फ्रेश चाहिए, इसलिए इसके सीक्वल के लिए आदित्य रॉय कपूर नहीं बल्कि सिद्धार्थ मल्होत्रा करेंगे रोमांस Shraddha Kapoor के साथ इस मूवी में। साउथ के फैंस के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। जैसा कि आप जानते हैं कि शूटिंग बंद हो गई थी, वहीं एस एस राजामौली की फिल्म आर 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 की शूटिंग भी रुक चुकी थी, लेकिन अब जब गवर्नमेंट ने शूटिंग रीस्टार्ट करने की परमिशन दे दी है, इस फिल्म की शूटिंग भी जल्द वापस रेज्यूम होने जा रही है। सारे गाइडलाइंस को मद्देनज़र रखते हुए और फॉलो करते हुए इसकी शूटिंग रीस्टार्ट होगी। बड़े-बड़े साउथ एक्टर्स इसमें नजर आने वाले हैं। वहीं बॉलीवुड एक्ट्रेस आलिया भट्ट का भी इसमें छोटा लेकिन इम्पोर्टेंट रोल होगा। हाल ही में हुए साइक्लोन में सोनू सूद आगे आए 28,000 लोगों की मदद करने। मुंबई में सोनू सूद ने 28,000 लोगों को शेल्टर और फूड प्रोवाइड किया। वहीं पहले भी सोनू सूद ने कई माइग्रेंट्स को अपने अपने घर पहुंचाया है कोरोना वायरस के क्राइसिस के समय में। अब सोनू सूद को एक फरिश्ते से कम की नज़र में देखा नहीं जा रहा। हमने काफ़ी टाइम से शाहरुख खान को सिल्वर स्क्रीन पर नहीं देखा है और ये भी बताया जा रहा है कि शाहरुख खान कमबैक करने वाले हैं राजकुमार हिरानी के साथ बॉलीवुड में। ऐसा बताया जा रहा है कि शाहरुख खान जून या जुलाई के मंथ में इस फिल्म की अनाउंसमेंट कर देंगे और अगस्त से इस मूवी की शूटिंग शुरू हो जाएगी। एक्ट्रेस मीरा चोपड़ा को काफ़ी ज़्यादा थ्रेट्स मिल रहे हैं, जैसे गैंग रेप, एसिड अटैक और मर्डर के भी, इसलिए क्योंकि उन्होंने ऐसा बोला कि वो जे आर एन टी आर की फ़ैन नहीं है। इसकी वजह से जे आर एन टी आर के फैंस मीरा से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो गए और उनको गंदी तरह से अब्यूज़ करने लगे। मीरा ने खुद ये खुल के आके बोला कि ये मेरा ओपिनियन है, कोई किसी को फोर्स थोड़ी ना कर सकता है किसी को लाइक करने के लिए, इसमें आप मुझे इतनी गंदी तरह से अब्यूज़ कैसे कर सकते हो।
यश राज फिल्म्स ने एक नोटिस सर्कुलेट किया है कि एक बहरूपिया यशराज फिल्म्स की कास्टिंग एजेंसी का रूप लेकर एक्टर्स को अप्रोच कर रहा है और उनसे पैसे मांग रहा है आर्टिस्ट कार्ड्स के लिए और यशराज फिल्म्स में काम करने के लिए। वहीं उन्होंने सबको सतर्क किया कि ऐसे लोग झूठ है और इनका विश्वास ना करें और ध्यान रखें। deepika padukone लॉकडाउन के समय में घर पे काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिव होते नजर आई हैं। वो घर के काम काफ़ी अच्छे से कर रही हैं। deepika padukone ने सोशल मीडिया पर केन से एक थ्रोबैक वीडियो शेयर किया। इस वीडियो में हम उनको ग्रीन रूम में डांस करते देख सकते हैं रेडी होने से पहले। देखकर तो ऐसा लग रहा है कि दीपिका काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है रेड कार्पेट में चलने से पहले। Forbes 2020 list of highest paid celebrities का नाम सामने आ चुका है। बता दें कि इस लिस्ट में सिर्फ एक ही इंडियन सेलिब्रिटी का नाम है और वो है none other than akshay kumar. Akshay kumar इस लिस्ट में 52 पोजीशन में आए हैं। उनकी अर्निंग है 48.5 मिलियन डॉलर्स। शाहरुख खान की वाइफ गौरी खान और उनकी बेटी सुहाना खान दोनों की एक पिक्चर वायरल हो रही है, जिसमें हम दोनों को बालकनी में बैठे देख सकते हैं। दोनों यहाँ पर कैजुअल पजामाज में नजर आ रहे हैं, क्वालिटी टाइम स्पेंड करते। बता दें कि सुहाना खान का हाल ही में बर्थडे था और इस साल वो 20 साल की हो चुकी हैं।
आज के लिए इतना ही। latest bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.